हाई फ्रेंड्स मैं एड़ोकेट अविनाश नदन सर्मा दोस्तों क्या मकान मालिक किरादार के खिलाफ आपराधिक मुगदमा दर्ज करा सकता है बड़ा इंट्रेस्टिंग इशू है दोस्तों मकान मालिक ने किरादार के खिलाफ धारा 403 और 415 cheating and misappropriation of property के तहत FIR दर्ज करा गई कि किरादार बहुत समय से मकान मालिक का किराया नहीं दे रहा था बड़ा इंट्रेस्टिंग इशू है दोस्तों किरादार पहुंचा अलाहाबाद हाई कोट में quessing petition फाइल करते हुए FIR को रद करने की प्रार्थना की गई दोस्तों अलाहाबाद हाई कोट ने किरादा की इस प्रार्थना को नामंजूर कर दिया उसके बाद किरादार पहुंचा सुप्रिम कोट सुप्रिम कोट ने कहा कि अगर किराया बाकी है तो यह आपराधिक मुकदमा कैसे हो सकता है इसमें FIR कैसे दर्ज कराई जा सकती है जो section लगाए गये है 403 उस section की जो जरूरते हैं वो यहां पूरी नहीं होती और जो cheating का section है वो भी यहां applicable नहीं है इस तरीके से बड़ा interesting निरने दिया सुप्रिम कोट ने कि अगर कोई किराया बाकी है या फिर किरायदार मकान मालिक के घर में जवरदस्ती काबिज है तो इसके लिए civil कोट की प्रकिरिया है इस petition को आप वहां प्रस्तूत करो और वहां से आपको निरने मिलेंगे वहां से निर्देश मिलेंगे FIR दर्श करा देना या अपराधिक मुकदमा कोट में फाइल कर देना बिलकुल गलत है सुप्रिम कोट का ये निरने बहुत important है दोस्तो नीतु सेंग वर्सेज स्टेट औफ यूपी 2022 में सुप्रिम कोट ने ये बड़ा फैसला दिया है और लैंडलोड और टीनेंट के बीच की लड़ाई में FIR दर्श करने जैसी चीज बिलकुल गलत है सुप्रिम कोट ने ये कह दिया दोस्तो आप इस निरने का समर्थन करते हो या विरोध करते हो प्लीज आप बताएं मैं अगरी वीडियो में फिर मिलूँगा मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें बाबाई